आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं धारणा सचदेव। देश भर में 18 वर्ष से अधिक आयु के सभी लोगों के लिए सरकारी केंद्रों में निशुल्क टीकाकरण अभियान चलाया जा रहा है। आपसे अपील है कि कोविड रोधी टीका जरूर लगवाएँ। कोरोना महामारी के प्रति कोई भी लापरवाही न बरतें। जब तक आवश्यक न हो घर से बाहर न निकलें और इन आसान उपायों का पालन करें। मास्क लगाएँ, दो गज की सुरक्षित दूरी बनाए रखें, बार बार हाथ धोएँ और चेहरा साफ रखें। कोविड से संबंधित जानकारी और मार्गदर्शन के लिए राष्ट्रीय हेल्पलाइन काम कर रही हैं। इनके नंबर हैं शून्य एक एक दो तीन नौ सात आठ शून्य चार छह और एक शून्य सात पाँच। और अब समाचार। पहले मुख्य समाचार। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने कहा, अर्थव्यवस्था को धीरे धीरे बदलने की बजाय पूरी तरह बदलने की आवश्यकता। प्रदेश के सैंतीस जिलों में कोरोना का कोई नया प्रकरण नहीं, छह जिले हुए कोरोना मुक्त। मुख्यमंत्री सोलर पंप योजना से बिना बिजली वाले इलाकों को मिलेगी राहत और वाहनों की अधिकतम गति क्षमता के परीक्षण के लिए इंदौर में 11 किलोमीटर लंबे विश्वसनीय हाई स्पीड ट्रैक का शुभारंभ। अब समाचार विस्तार से। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने कहा है कि NARENDRAMODI सरकार अर्थव्यवस्था विनियमित करने और प्रणालीबद्ध सुधार के लिए प्रतिबद्ध है। उन्होंने कहा कि अर्थव्यवस्था को धीरे धीरे बदलने की बजाय पूरी तरह बदलने की आवश्यकता है। एक अंग्रेजी दैनिक समाचार पत्र में प्रकाशित लेख में श्रीमती सीतारमण ने लिखा है कि प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने अपने पहले कार्यकाल के दौरान बारह सौ पुराने कानूनों और दूसरे कार्यकाल में अट्ठावन से अधिक पुराने कानूनों को खत्म करने, करना सुनिश्चित किया है। वित्त मंत्री ने यह भी कहा कि सभी व्यक्तियों और परिवारों को कैशलेस स्वास्थ्य देखभाल, आयुष्मान योजना और जीवन ज्योति सुरक्षा बीमा का लाभ भी मिला है। श्रीमती सीतारमण ने कहा कि छोटे से छोटे व्यापारियों के लिए गारंटी रहित पचास हजार से दस लाख रुपए तक की मुद्रा ऋण योजना का लाभ लिया जा सकता है। फिक्की और भारतीय उद्योग परिसंघ सहित उद्योग जगत के विभिन्न संगठनों ने अर्थव्यवस्था को प्रोत्साहन देने और विभिन्न क्षेत्रों को राहत उपलब्ध कराने के सरकार के उपायों का स्वागत किया है। प्रदेश में आज कोरोना के अड़तीस नए प्रकरण मिले हैं। भोपाल में सात तथा इंदौर में छह नए प्रकरण आए हैं। प्रदेश के बावन जिलों में से सैंतीस जिलों में कोरोना का कोई नया प्रकरण नहीं मिला है। वहीं छह जिले अशोकनगर, बुरहानपुर, देवास, खंडवा, मंडला और सीधी पूरी तरह से कोरोना मुक्त हैं। प्रदेश में आज संक्रमण दर शून्य दशमलव एक प्रतिशत और स्वस्थ होने की दर बढ़कर अठानवे दशमलव आठ फीसदी हो गई है।
सक्रिय प्रकरणों की संख्या 630 रह गई है। प्रदेश में ब्लैक फंगस के भी 712 मरीज उपचाररत हैं। कोरोना संक्रमण में मध्य प्रदेश देश में बत्तीसवें स्थान पर है। वहीं वैक्सीनेशन के मामले में प्रदेश का देश में चौथा स्थान है। प्रदेश में 18 वर्ष से अधिक आयु के व्यक्तियों को कुल दो करोड़ डोजेज लगाए गए हैं। नीति आयोग ने आज देश में लाभ के लिए नहीं, मॉडल अस्पतालों के व्यापक अध्ययन संबंधी रिपोर्ट जारी की है। इस रिपोर्ट में ऐसे मॉडल अस्पतालों के संचालन के बारे में व्यापक जानकारी उपलब्ध कराई गई है जो लाभ के लिए नहीं चलाए जाते। रिपोर्ट में इस तरह के अस्पताल चलाने की किफायती रणनीतियों पर विस्तार से चर्चा की गई है। देश में इस समय ऐसे अस्पतालों के बारे में विश्वसनीय और व्यवस्थित जानकारी का अभाव है जो लाभ कमाने के लिए नहीं चलाए जाते और उत्कृष्ट तथा किफायती स्वास्थ्य सेवा उपलब्ध कराते हैं। घर के कामों में दक्ष महिलाएँ अब हाईटेक भी हो रही हैं। तीन माह का कंप्यूटर कोर्स करने के बाद वे ईमेल, फेसबुक और ट्विटर जैसे इंटरनेट मीडिया पर सक्रिय नजर आएँगी। रोचक बात यह है कि इन महिलाओं को डिजिटल तकनीक सिखाने के काम में उनकी बेटियाँ ही मदद कर रही हैं। यह अभिनव पहल भोपाल के शासकीय कन्या उच्चतर माध्यमिक विद्यालय जहांगीराबाद ने शुरू की है। स्कूल ने एक स्वयंसेवी संस्था काउंसिल्स कॉटेज के साथ मिलकर छात्राओं की माताओं को निःशुल्क माइक्रोसॉफ्ट सर्टिफिकेट कोर्स कराने का बीड़ा उठाया है। कोर्स में प्रवेश केवल छात्राओं की माताओं को ही दिया गया है। प्रशिक्षण पूरा करने के बाद परीक्षा भी होगी और इसके बाद प्रमाण पत्र भी दिया जाएगा। अब तक 250 माताएँ इसमें शामिल भी हो गई हैं।
कोविड 19 से बचाव और सुरक्षित रहने के तीन उपाय। मास्क लगाएँ, दो गज दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी रखें, हाथ और मुँह साफ रखें।
ब्रेक के बाद बुलेटिन में एक बार फिर आपका स्वागत है। राज्य में कृषि को प्रोत्साहन देने के लिए मुख्यमंत्री सोलर पंप योजना की अवधि को मार्च 2024 तक बढ़ाया गया है। इस योजना में राज्य के सभी कृषक पात्र हैं। यह योजना प्राथमिकता पर प्रदेश के उन दूर दराज के क्षेत्रों में भी क्रियान्वित की जाएगी, जहाँ विद्युत वितरण कंपनियों द्वारा विद्युत अधोसंरचना का विकास नहीं किया जा सका है। राज्य शासन की ओर से अधिक से अधिक कृषकों को योजना का लाभ देने के उद्देश्य से अनुदान की राशि तीस प्रतिशत तक सीमित किए जाने का प्रस्ताव स्वीकृत किया गया है। सोलर पंप के उपयोग से पर्यावरण भी सुरक्षित होगा। यह निर्णय आज मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में मंत्रालय में मंत्रिपरिषद की बैठक में लिया गया। बैठक में ऑक्सीजन उत्पादन क्षमता में वृद्धि और डायल हंड्रेड सेवा के संचालन का अनुबंध बढ़ाने सहित कई विषयों को मंजूरी दी गई। भारी उद्योग और सार्वजनिक उपक्रम मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने आज नेटरेक्स इंदौर में 11 किलोमीटर 300 मीटर लंबे विश्व स्तरीय हाई स्पीड ट्रैक का वर्चुअल शुभारंभ किया। श्री जावड़ेकर ने कहा कि यह इस तरह का एशिया में सबसे लंबा ट्रैक है। उन्होंने कहा कि इसे अत्यधिक महँगी कारों और अन्य श्रेणी के वाहनों की अधिकतम गति क्षमता का परीक्षण करने के लिए उपयोग किया जाएगा। इस अवसर पर भारी उद्योग और सार्वजनिक उपक्रम राज्य मंत्री अर्जुन राम मेघवाल भी उपस्थित थे।
टोक्यो ओलंपिक खेलों के आयोजन में 25 दिन का समय रह गया है। आकाशवाणी पर आज बात विश्व ओलंपिक क्वालीफायर स्वर्ण पदक विजेता टोक्यो 2020 में कुश्ती के 50 किलोग्राम भार वर्ग में पदक की प्रबल दावेदार सीमा बिस्ला की। 14 अप्रैल उन्नीस सौ बानवे को हरियाणा के रोहतक में जन्मी सीमा सुर्खियों में तब आई जब उन्होंने वर्ष 2017 में तिरपन किलोग्राम भार वर्ग में पहला सीनियर राष्ट्रीय खिताब जीता। सीमा बिस्ला का सफर सीनियर वर्ग में काफी उतार चढ़ाव भरा रहा। उनतीस वर्षीय सीमा ने गुरुग्राम जिले के झड़सा प्रशिक्षण केंद्र में प्रशिक्षण हासिल किया है। सीमा ने विश्व ओलंपिक क्वालिफिकेशन में स्वर्ण पदक जीता और टोक्यो ओलंपिक में अपना स्थान पक्का किया। इन खेलों में क्वालिफाई करने वाली वे चौथी भारतीय महिला हैं। प्रदेश में कोरोना के टीके को लेकर लोगों में भारी उत्साह देखने को मिल रहा है। वे टीकाकरण केंद्रों पर पहुंचकर कोरोना से बचाव के लिए वैक्सीन लगवा रहे हैं। मध्य प्रदेश में अब तक दो करोड़ दो लाख अस्सी हजार से अधिक लोगों का वैक्सीनेशन हो चुका है। गौरतलब है कि अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पर देश में शुरू हुए कोरोना टीकाकरण महाअभियान में पहले ही दिन प्रदेश में रिकॉर्ड वैक्सीनेशन हुआ था। महाअभियान के अंतर्गत प्रदेश में शुरुआती पांच दिन में पचास लाख से अधिक लोगों ने टीका लगवाया है। और अब बुलेटिन में कुछ समाचार संक्षेप में। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिपरिषद की कल होने वाली वर्चुअल बैठक में विभिन्न मंत्रालयों के कार्यों की समीक्षा होने की भी उम्मीद है। उच्चतम न्यायालय ने राष्ट्रीय राजधानी में सेंट्रल विस्टा के निर्माण की अनुमति संबंधी दिल्ली उच्च न्यायालय के आदेश को चुनौती देने वाली याचिका खारिज कर दी है। सतना सांसद गणेश सिंह ने आज जिला अस्पताल परिसर में प्रधानमंत्री केयर फंड से बनने वाले ऑक्सीजन प्लांट के सेट निर्माण के कार्य का निरीक्षण किया। शिवपुरी जिले में बारिश न होने से गर्मी और उमस से लोगों का बुरा हाल है। बारिश न होने से किसान भी परेशान हैं। छतरपुर में एक और तीन जुलाई को टीकाकरण का महाअभियान संपन्न होगा, जबकि कल टीकाकरण नहीं होगा। राजगढ़ जिले में नेशनल लोक अदालत का आयोजन 10 जुलाई को जिला न्यायालय राजगढ़ और तहसील न्यायालय ब्यावरा, नरसिंहगढ़, खिलचीपुर, सारंगपुर और जीरापुर में किया जाएगा। अशोकनगर जिला कोरोना मुक्त हो गया है। अभी तक जिले में स्वास्थ्य विभाग द्वारा एक लाख उनतीस हजार से ज्यादा सैंपल लिए गए हैं। सागर जिले की ग्राम पंचायतों में अटल भूजल योजना के तहत किए जा रहे कार्यों की प्रगति से नाखुश होकर कलेक्टर ने एक सप्ताह के अंदर कार्य योजना प्रस्तुत करने के निर्देश दिए हैं। खंडवा में परिवहन विभाग द्वारा महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने के उद्देश्य से हल्के वाहन चलाने का निःशुल्क प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोजित किया जा रहा है। गुना में जिला निर्वाचन अधिकारी फ्रैंक नोबल ए ने राजनीतिक दल के प्रतिनिधियों के साथ कलेक्ट्रेट परिसर में स्थित ईवीएम और वीवीपैट के का त्रैमासिक निरीक्षण किया और बैतूल जिले में जल संरक्षण के कार्यों को प्राथमिकता के साथ संचालित किया जाएगा।
अंत में बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने कहा, अर्थव्यवस्था को धीरे धीरे बदलने की बजाय पूरी तरह बदलने की आवश्यकता। प्रदेश के सैंतीस जिलों में कोरोना का कोई नया प्रकरण नहीं, छह जिले हुए कोरोना मुक्त। मुख्यमंत्री सोलर पंप योजना से बिना बिजली वाले इलाकों को मिलेगी राहत और वाहनों की अधिकतम गति क्षमता के परीक्षण के लिए इंदौर में 11 किलोमीटर लंबे विश्व स्तरीय हाईस्पीड ट्रैक का शुभारंभ। बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। बुलेटिन के अंत में एक अपील, हमेशा ध्यान रखें, मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है जरूरी। नमस्कार।